नमस्ते, कैसे आप सब लोग? Switch word लेके आई हूँ आज मैं Slim hone ke liye। मुझे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि आपने अपने वेट को कम कैसे किया है। पिछले कुछ महीनों पहले जब आपने मुझे देखा था तो थोड़ा सा फेस जो था वो मेरा चबी दिख रहा होगा, या मैं खुद भी चबी थी। अभी भी मैं आ, और थोड़ा सा ठीक कर रही हूँ अपने आप को। आ, तो उसी के लिए और उसी की सक्सेस से जुड़ा हुआ ही आ, जो रिजल्ट है वो तो मैं हूँ ही, और साथ के साथ कैसे आपको करना है, किस तरीके से आपको करना है और कौन सा वो वर्ड है और आप किस तरीके से बोलें ताकि वो राइट वे में आपके लिए काम करना शुरू करे और किस तरीके के आपको एक्शन लेने चाहिए। तो Switch word के बारे में मैंने अच्छे से क्लियर करके अपना जो डिवाइन Switch word था ना उसके बारे में मैंने सब कुछ डिटेल में क्लियर किया था कि इसके ऊपर कैसे काम किया गया और ये कैसे कैसे काम करता है, सारी चीजें मैंने बताई थी। तो जो ये Switch word है ये एक सिंगल वर्ड ही है और सिंगल वर्ड को ही आपको अपने वेट को कम करने के लिए, अपनी बॉडी को Slim करने के लिए यूज करना होता है और वो वर्ड है रिड्यूस। रिड्यूस, ठीक है। अब आप जब इसे हिंदी में आ, सोचेंगे तो वो हो जाएगा कम, ठीक है। अभी मैं इंटेंशन भी बताती हूँ कि आपको कैसे सेट करनी है और किस तरीके के जो एक्शंस हैं वो लेंगे आप, तो आप जल्दी से जल्दी अपने वेट को कम होता हुआ पाएंगे और आप देखेंगे कि आप कितनी जल्दी Slim हो रहे हैं, ठीक है। खुद का भी एक्सपीरियंस है, सामने भी लेकर के आई हूं मैं, ठीक है। तो आपको क्या बोलना होता है, reduce, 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 reduce. आप चाहें तो इसे लिख भी सकते हैं, आप चाहें तो अपनी अफर्मेशंस के अंदर भी इसे डाल सकते हैं, लेकिन आपकी इंटेंशन ये होनी चाहिए कि आप अपने फैट के बारे में बात कर रहे हैं, आप अपने वजन, वजन को कम करने के बारे में बात कर रहे हैं, आप अपनी Slim बॉडी के बारे में जब भी सोचते हैं तो रिड्यूस वर्ड आता है। जब भी आप थॉट क्रिएट करें कि मेरी बॉडी बिल्कुल Slim एंड ट्रिम है, तो जो चीज आपको कम करनी है वो फैट है ऑब्वियसली, है ना। तो इस तरीके से आपको इंटेंशन को सेट करना है। इंटेंशन को सेट करते ही आपको चैंट करना है reduce, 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 reduce. मैंने उस वीडियो के अंदर भी बताया था कि ये एक सिंगल वर्ड कैसे काम करता है। यह आपका जो कॉन्शियस माइंड फाइट करता है ना, उसकी फाइट को पूरी तरीके से बंद कर देता है और आपके सबकॉन्शियस माइंड के अंदर ये वाला शब्द जाता है इंटेंशन के साथ में कि आप किस चीज को लेकर के रिड्यूस बोल रहे हैं। आप फैट को लेकर के रिड्यूस बोल रहे हैं। आपकी बॉडी अगर बहुत ज्यादा आप ओबेस हैं या आपको ऐसा लगता है कि आपको रिड्यूस करना है वेट, तो आप वो वेट के इंटेंशन को रखते हुए ये वर्ड बोल रहे हैं।
आप जो भी अपनी अफर्मेशंस भी देते हैं ना, कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा रिड्यूस वर्ड का इस्तेमाल करें जब भी आप अपने Slim hone की अफर्मेशंस लिखते हैं। जैसे कि मेरा वेट काफ़ी रिड्यूस हुआ है, अब मैं बहुत Slim दिखती हूँ, फील करती हूँ, बहुत एक्टिव हो गई हूँ क्योंकि मेरा फैट रिड्यूस हुआ है, मेरा वेट रिड्यूस हुआ है। ठीक है, तो इस तरीके से आप रिड्यूस वर्ड्स को यूज कर सकते हैं। आप अपनी बोलचाल की भाषा में भी रिड्यूस वर्ड जब भी लगाएँ तो साथ में माइंड में आना चाहिए आप अपनी बॉडी के बारे में बात कर रहे हैं, आप अपने फैट के बारे में बात कर रहे हैं, आप उस वेट के बारे में बात कर रहे हैं। तो इस तरीके से बार बार वो इंटेंशन सेट करके बोलने से सबकॉन्शियस माइंड के अंदर ये वाला वर्ड चला जाएगा और आप Slim होते चले जाएँगे। अब बात करते हैं एक्शन की। देखिए, वर्ड के अंदर तो पावर है, आपके सबकॉन्शियस माइंड के अंदर जाएगा तो ऑब्वियसली वो वैसे वाले एक्शंस भी आपसे करवाने लगेगा जिसके लिए आपकी बॉडी को जल्दी से जल्दी फिट होने में सहायता मिले। तो वो तो जब आपको हेल्प करेगा तब करेगा ही करेगा, लेकिन आपको भी तुरंत ही अपनी हेल्प करनी शुरू कर देनी चाहिए। एटलीस्ट आधा घंटा निकालिए आप अपने लिए, वॉक कर लीजिए, योगा कर लीजिए, कुछ स्ट्रेचिंग की एक्सरसाइजेज होती हैं वो कर लीजिए, थोड़ा सा अपने डाइट के ऊपर ध्यान रखिए। और जब तक वो आपके सबकॉन्शियस माइंड के अंदर पहुंचेगा ना, तब तक आप नोटिस करेंगे कि आपके खुद के एक्शन और आपके सबकॉन्शियस माइंड के अंदर वो वाली बात पहुँचते ही दुगनी रफ्तार से आप एक्शन लेते हैं, क्योंकि आपका सबकॉन्शियस माइंड खुद ही ये चाहता है कि अब आप एक्शन लें और किस तरीके के एक्शन लें, तो आपके एक्शन बढ़ जाएँगे। क्योंकि ये, ये जो एक्शन आप ले रहे हैं और साथ में आपने चैंटिंग को भी लगाया हुआ, आप कभी भी बोलते रहते हैं रिड्यूस रिड्यूस रिड्यूस, आप लिखते भी अपने ग्रैटिट्यूड जर्नल के अंदर भी आप रिड्यूस वर्ड का जो है इस्तेमाल करते हैं जब भी आप वेट की बात करते हैं। देखिए याद रखिएगा, रिड्यूस वर्ड आप हमेशा वेट के साथ, फैट के साथ, अपनी बॉडी को अगर कम करना है तो उसके साथ ही यूज करें, ठीक है। तो रिड्यूस वर्ड ऐसे ही कहीं पर भी उठा करके आपको नहीं बोलना है। जब भी आपकी बॉडी की फिटनेस की या किसी और की बॉडी की या फिटनेस की किसी मॉडल की आप बात कर रहे हैं तो उसकी बॉडी की या फिटनेस की बात आ रही है तो आप अफर्म कर सकते हैं कि वाओ यार इसने कितना वेट रिड्यूस किया है ना, रिड्यूस हो जाने के बाद में इसकी बॉडी कितनी अच्छी लग रही है ना। तो इस तरीके से आप अफर्म करें, साथ के साथ एक्शन लें। जब तक आपका सबकॉन्शियस माइंड इस बात को लेके प्रोग्राम नहीं हो जाता कि आपका जो वेट है वो रिड्यूस हो रहा है, तब तक आपके जो एक्शन है आप थोड़ा कॉन्शियसली लेते रहें। उसके बाद तो आपका सबकॉन्शियस माइंड ही आपको ऐसे एक्शंस करने के लिए मजबूर कर देगा कि आप खुद ब खुद ही वैसे एक्शन लेना शुरू कर देंगे और उसके पहले जैसे ही वो प्रोग्राम हो जाएगा आपका फैट भी रिड्यूस होना शुरू हो जाएगा, आपकी बॉडी भी Slim होनी शुरू हो जाएगी और आप खुद देखेंगे कि आपकी बॉडी कितने प्रभावशाली तरीके से और कितनी जल्दी कम हो रही है। बहुत ही पावरफुल वर्ड है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो अपना वेट कम करना चाहते हैं लेकिन वो कर नहीं पा रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल शब्द की हेल्प से। इसके लिए कोई टाइम टेबल नहीं है कि आपको कब बोलना है।
आप जब चाहें तब बोलें, बस इंटेंशन आपकी होनी चाहिए, आपके वेट को लेके, आपके फैट को लेके और बॉडी को लेके, किसी और की बॉडी को लेके, किसी और के फैट को लेके, सिर्फ बॉडी, फैट और वेट, इसके ऊपर ही आपको इंटेंशन सेट करनी है। भले आप किसी और के लिए भी अफर्मेशन दे रहे हैं ना, उसमें भी रिड्यूस आपके लिए ही काम करेगा, क्योंकि आपका सबकॉन्शियस माइंड है, आप बोल रहे हैं, कॉन्शियस माइंड की जो फाइट है वो आपकी तरफ से बंद हो रही है और आप इतनी जल्दी से, इतनी तेजी से मैनिफेस्ट होता हुआ देखेंगे कि ये वर्ड की जो पावर है वो आपकी बॉडी पे नजर आनी शुरू हो जाएगी। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आप सब लोगों के सामने हूं ही, एक्सरसाइज वैसे मैं नहीं छोड़ती हूँ, मैं daily running, brisk walk, yoga, जो भी मुझे ठीक लगता है वो मैं ज़रूर करती रहती हूँ। पीछे यहाँ पर चार पाँच महीने अब तक भी बारिश हो रही है यहाँ पे, तो उतना बाहर जाके रनिंग वगैरह नहीं हो पाता है, तो मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं घर पर ही कर लूँ, जंपिंग जैक्स कर लूँ। तो जब आपका सबकॉन्शियस माइंड रेडी हो जाता है ना, तो वो इंस्पायर्ड एक्शंस वैसे अपने आप ही होगा आपके अंदर कि आपको करना है, आपको करना है, आपको करना है, आप करने लगोगे, वैसा हो जाता है। और आपके सामने कुछ कुछ चीजें ऐसी आएंगी, जैसे कि साइकिल आ गई, आपका मन क्या अरे वाह आपको चलाने के लिए जाना है तो आप चले जाओगे, शूज आ गए आप ऐसे पहनोगे और रनिंग करने के लिए निकल जाओगे, वो अपने आप होगा, आपको बहुत ज्यादा नहीं करना पड़ेगा। लेकिन शुरुआती दौर में तो आपको कॉन्शियसली थोड़े से एफर्ट्स डालने पड़ेंगे और इस वर्ड की पावर को लगा करके वेट, फैट और अपनी बॉडी को जो आपको रिड्यूस करना है उस पर लगा करके देखिएगा, आपको मिलेंगे कमाल के रिजल्ट्स। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार ताकि अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। Love you all, Tada.